तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पे। आज हमारा काफ़ी डिसेंट प्रॉफिट हुआ है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है, 4 लाख प्लस हमारा प्रॉफिट हुआ है। एक आईडी में मेरा कुछ प्रॉफिट 3,50,000 का था और दूसरे आईडी में मेरा कुछ प्रॉफिट 80,000 टू 90,000 के बीच में था। मैं आपको सब कुछ लाइव दिखाऊंगा। प्लस मैंने ये प्रॉफिट किस एनालिसिस से किया, मेरा क्या व्यू था, ठीक है, मेरी क्या साइकोलॉजी थी, मनी मैनेजमेंट क्या था, मैंने इतनी क्वांटिटी क्यों ली, ये मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जो भी चैनल पे नया आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो चलिए हम लोग अभी चलते हैं, अ, एनालिसिस के ऊपर। एंड सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरी एक फर्स्ट आईडी है जिसमें मैं हमेशा आपको ट्रेड, ट्रेड करता हूँ, जो कि यूज़र आईडी ये है, आप सभी लोग जानते होंगे जो कि स्टार्टिंग से हमारी वीडियो देख रहे हैं। एंड टेलीग्राम में अगर मैं जाऊँगा तो यहाँ पे आपको सेकंड आईडी देखने को मिलेगी, 3,48,000 कुछ हमारा प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। और ये मैं कभी का प्रॉफिट बुक कर चुका था, मैं इंस्टाग्राम पे 1 बजे ही अपडेट दे चुका था कि मेरा प्रॉफिट बुक हो चुका है। अभी आप बोलोगे, बोलोगे कि आपने ये आईडी इधर ओपन क्यों नहीं कर रखी है, ठीक है। तो यहाँ एक, एक डेस्कटॉप में हम लोग एक यूज़र आईडी ही ओपन कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया था और फिर कभी मैं आपको इस आईडी का रिव्यू दे दूंगा, क्योंकि ये आईडी मैं कभी मैंने रिवील नहीं की है, क्योंकि इसके अंदर मेरी काफ़ी सारी होल्डिंग्स भी है, राइट, और मेरी काफ़ी सारी ऑप्शन सेलिंग्स, ऑप्शन सेलिंग की पोजीशंस भी मैं लेता हूँ। तो कभी इसके बारे में हम लोग अलग से बात करेंगे। सो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा मार्केट का एनालिसिस क्या था। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि मैंने जो ये ट्रेड दी थी, मैंने टेलीग्राम ग्रुप में ट्रेड दी थी। अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन नहीं हो, आप लोग ज्वाइन हो सकते हो, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे क्या था ना कि मार्केट पूरा साइडवेज में क्लोजिंग दे दिया। ये देखिए, जहाँ पे हम लोगों ने ट्रेड एग्जीक्यूट की थी वहीं पे मार्केट ने क्लोजिंग दे दी, तो हमारे यहाँ पे पोजीशन एग्जिट हो गई थी, ठीक है। और मैं स-, सभी मेंबर्स को एग्जिट करने के लिए बोल दिया था ग्रुप में, क्योंकि मार्केट साइडवेज था। तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं कि हम लोगों ने प्रॉफिट कैसे बनाया। तो हम लोगों ने यहाँ पे एक ये ट्रेड ली थी और हमारा एसएल बिल्कुल ये वाला था, समझ रहे हो, ये वाली पॉइंट था। क्योंकि देखिए, देखो मेरे दो सेटअप बन रहे थे। सबसे पहले मैं आपको एक सेटअप बता देता हूँ, हमारी सीपीआर की स्ट्रैटेजी, ठीक है। ये एक ओनली कंफर्मेशन होता है, राइट। ये ओनली कंफर्मेशन था कि अगर मार्केट सीपीआर, जब भी मार्केट में हमारी स्ट्रैटेजी को अगर आप नोटिस करोगे, और मैं काफ़ी बार आपको बता भी चुका हूँ कि मार्केट जब भी इस सीपीआर के इधर रहता है तो मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश करता है। अगर मार्केट इसको ब्रेक करेगा तो ब्रेक डाउन करते हुए मार्केट डाउन की तरफ जाएगा, ओके। अभी आपको ये पता चल रहा होगा इधर 3 सीपीआर लाइन है, जैसे कि यहाँ पे 3 सीपीआर लाइन है, ये ती-, 3 सीपीआर लाइन है। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, जब मार्केट अगर डाउन आ रहा है तो मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, तो हमारी ट्रेड यहाँ पे कैसे बनती, जैसे कि हमारी ट्रेड ये वाले कैंडल पे बनती है और हमारा टारगेट होता कुछ ऊपर वाली लाइन। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप देख सकते हो, और हमारा एसएल होता ये वाली कैंडल का ओपनिंग, ठीक है। तो जस्ट यही मार्केट का अगर 3 सीपीआर लेवल का ये सपोर्ट लेवल है तो कहीं ना कहीं ये रेजिस्टेंस लेवल भी हो सकता है, ऑलराइट। आप लोग समझ पा रहे हो ना मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये हमारा सपोर्ट, अ, हमारा, हमारा रेजिस्टेंस लेवल भी हो सकता है, लेकिन मेरा टारगेट बिल्कुल छोटा था क्योंकि मुझे पता था कि अगर यहाँ से मार्केट स्पाइक मारेगा तो यहाँ से भी रिवर्सल हो सकता है, नो डाउट।
मार्केट यहाँ पे अगर मैंने यहाँ पे ट्रेड ली थी ये कैंडल की क्लोजिंग के बाद, अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाता, ठीक है, तो मेरा एसएल हिट करके फिर यहाँ से डाउन आ सकता था। लेकिन मैंने थोड़ी रिस्क ली क्योंकि मुझे लग रहा था, जैसे कि मैंने यहाँ पे दो कैंडल का वेट किया, मैं ट्रेड तो यहीं पे लेना चाहता था, लेकिन हुआ क्या, यहाँ पे एक रेड डोजी बन गई फाइव मिनट कैंडल की, देन यहाँ पे सेकंड रेड कैंडल बन गई। मैं ये सोच रहा था अगर मार्केट यहीं से डाउन चला जाता है तो मेरी एंट्री यहाँ पे मिस हो जाएगी, ठीक है, और अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ आता है तो यहाँ पे एसएल हिट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ज़्यादा कम चांस थे मार्केट के ऊपर की तरफ जाने का, क्यों? क्योंकि मार्केट यहाँ पे दो रेड कैंडल बना चुका था, मतलब कि कहीं ना कहीं यहाँ पे जो बायर्स आ रहे थे कहीं ना कहीं धीरे धीरे बायर्स यहाँ पे खत्म होने की कोशिश कर रहे थे। अगर यहाँ पे यहाँ पे अगर बायर्स एक्टिव होते तो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती, समझ रहे हो, या छोटी मोटी भी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती, बट यहाँ पे रेड रेड डोजी बनी। चलिए अगर हम लोग सेकंड कैंडल को भी देखेंगे तो यहाँ पे रेड डोजी बनी, समझ रहे हो, मतलब कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लेवल पर अगर कोई बेरिश कैंडल या कैंडल से साइकोलॉजी अगर आपने छोटी मोटी पढ़ी होगी या तो कोई बेरिश कैंडल या कुछ अगर कैंडल बनती है, राइट, तो वहाँ पे माना जाता है कि मार्केट वहाँ से रिवर्सल ले सकता है। तो जस्ट ये मेरी ये ये मेरी नॉर्मल एनालिसिस थी। तो मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया सेलिंग के लिए और मेरी एक कैंडल में मुझे यहाँ पे हंड्रेड पॉइंट यहाँ पे इस अपने मार्केट ने दे दिए। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा तो ईजिली मुझे 120 पॉइंट यहाँ पे मिल चुके थे। मैंने फर्स्ट आईडी में जिसमें मैंने हेवी क्वांटिटी ली थी उसमें मैंने अपनी आ, मतलब कि सेवेंटी परसेंट क्वांटिटी एग्जिट कर दी थी, बट धीरे धीरे चलते चलते मैंने यहाँ पे अपनी कुछ और क्वांटिटी यहाँ पे एग्जिट की, ठीक है, क्योंकि मेरा एसएल कॉस्ट टू कॉस्ट हो चुका था। अगर मार्केट ऊपर जाता तो थर्टी परसेंट क्वांटिटी में एग्जिट करके निकल जाता, लेकिन थर्टी परसेंट क्वांटिटी में भी मुझे यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ और मैंने यहाँ पे एग्जिट किया। आज एक्सपायरी का डे था और कहीं ना कहीं आज आरबीआई की न्यूज़ भी थी, तो इसलिए मैंने सेकेंड आईडी में भी ऑप्शन बाइंग करने के लिए सोची। आ, मैंने एक साल में पहली बार उस आईडी में ऑप्शन बाइंग की, वरना मैं ऑप्शन सेलिंग की ट्रेड ही वहाँ पे लेता हूँ, ठीक है। दस बज के दस बजे या साढ़े दस बजे कुछ हमारी आरबीआई की न्यूज़ आने वाली थी, मुझे कुछ पता नहीं था, लेकिन हाँ टाइमिंग पता था कि दस बजे से लेके साढ़े दस बजे के बीच में आरबीआई की न्यूज़ आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैं ट्रेड लेने के लिए सोच रहा था, लेकिन आपको पता है कि मार्केट में न्यूज़ की, अगर आप न्यूज़ को देख के ट्रेड ले रहे हो तो एक तरह से वहाँ पे चीज़ें फिफ्टी फिफ्टी हो जाती है, समझ रहे हो। अगर आरबीआई की न्यूज़ नेगेटिव होती फिर भी मार्केट ऊपर की तरफ निकल जाता, अगर मार्केट की न्यूज़ पॉजिटिव होती फिर भी मार्केट डाउन की तरफ निकल जाता। तो ये काफ़ी टाइम से मैं चीज़ें देख रहा हूँ, तो इसलिए मैं न्यूज़ को अवॉइड करता हूँ। मैं अगर आप लोग यहाँ पे अगर न्यूज़ की तरफ ट्रेड लेते हो तो आपको ईजिली यहाँ पे ईजिली अगर आप देखोगे ना तो आपको यहाँ पे एक 450 पॉइंट यहाँ पे आपको फॉल देखने को मिलता है, मतलब कि जो पचास रुपये की स्ट्राइक प्राइस है वो आपको कहीं ना कहीं 300-400 जाते हुए दिखती, ठीक है। अभी आप बिलीव नहीं करोगे, मैंने यहाँ पे कुछ सिक्सटी रुपीज़ में बाई किया था इसको, मैं आपको दिखा देता हूँ, और मैंने इसको छोड़ा समवेयर अराउंड सौ या एक सौ बीस में, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस भी निकाल के दिखा देता हूँ। अभी मैं आपको इस ट्रेड का और लॉजिक भी समझाऊंगा, ठीक है। ये तो कुछ नहीं है, मैं आपको एक दो लॉजिक को समझाऊंगा जिस मार्केट की व्यू को से मैं देख रहा था कि मार्केट सेलिंग मार सकता है, तो वो व्यू भी मैं समझाऊंगा, तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखना। तो अभी आप लोग यहाँ पे देखोगे कि मार्केट जब यहाँ पे ओपन हुआ, ठीक है, तो अभी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा कि यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था हमारा दस बज के, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था, ठीक है। फिर अगर मार्केट यहाँ पे आता है तो एक घंटे के अंदर, मतलब पंद्रह मिनट के अंदर बीस रुपये की स्ट्राइक प्राइस, मतलब तीस रुपये की स्ट्राइक प्राइस कहाँ पे जाके चली गई, डायरेक्ट इसने हाई लगाया दो सौ बीस पे, मतलब कि पैसा कितना गुना हो चुका है, दस से ग्यारह गुना पैसा हो चुका है। एक लाख लगाते तो आपका कितना पैसा होता है, दस से ग्यारह लाख, ठीक है। तो यही चीज़ें होती है। अब ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, बट देखो अगर आप लोग यहाँ पे एंट्री भी बनाते, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप लोग यहाँ पे एंट्री भी बनाते तो आप लोग कहीं ना कहीं हम लोग यहाँ पे निकल जाते, क्योंकि पैसा ऑलमोस्ट तीन गुना हो चुका है, हम लोग यहाँ पे निकल जाते। फिर मार्केट क्या करा, थोड़ा डाउन आया तो हम लोग पैनिक हो जाते, तो हम लोग यहाँ पे पोजीशन एग्जिट कर देते हैं। बड़े टारगेट के लिए हमें वेट करना पड़ता है, प्लस हमारे अमाउंट को रिस्क पे भी लगाना पड़ता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आज मैं फुल रिस्क लेने के लिए रेडी था, लेकिन मैं यही सोच के आया था कि आज कम से कम तीन से चार गुना कैपिटल तो करके जाएंगे, बट कोई दिक्कत नहीं है। मेरा कैपिटल का मैंने सिक्सटी परसेंट कैपिटल ग्रो किया, तो कोई वो इसमें बड़ी बात, छोटी बात नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है मेरे लिए, ठीक है। लेकिन हम लोग इस माइंडसेट से आए एक्सपायरी के दिन कि हमें पैसा तीन गुना ही करना है, हमेशा इस माइंडसेट से आए, वो गलत माइंडसेट है। इस माइंडसेट से हमें नहीं आना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा कैपिटल वाइप आउट भी हो सकता है। मेरा माइंडसेट था कि कहीं ना कहीं मैं सिक्सटी परसेंट देने के लिए रेडी था मार्केट में, कि अगर मुझे सिक्सटी परसेंट लॉस भी होता है तो मैं मार्केट को एग्जिट करूँगा और वो लॉस और वो लॉस एक्सेप्ट करके मैं निकल जाऊँगा। लेकिन मेरा प्रॉफिट हुआ, काफ़ी अच्छी डिसेंट प्रॉफिट हुआ, काफ़ी अच्छी बात है। तो अभी मतलब अगर आपको पैसा कमाना है, रिस्क पे पैसा कमाना है, तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा, ठीक है। और ये मेरा प्रॉफिट का ही पैसा था। अगर आप लोग देखोगे ना यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए दो लाख इक्यावन हज़ार ओनली मैंने यूज़ किया, प्रॉफिट कितना कमाया, अस्सी हज़ार। आप खुद रिटर्न निकाल लेना कि मैंने यहाँ पे कितना रिटर्न लिया, ठीक है। तो चलिए मैं आपको कुछ दिखा रहा था स्ट्राइक प्राइस। जब मैंने ट्रेड ली थी ना, जब मैंने ट्रेड ली थी तब हमारा मार्केट कुछ यहाँ पे था। देखो मैंने जब ट्रेड ली थी ना, जब हमारी स्ट्राइक प्राइस कुछ यहाँ पे थी, मैंने कुछ क्वांटिटी यहीं पे ली थी, ठीक है, सिक्सटी पे ली थी मैंने, सिक्सटी पे मैंने कुछ क्वांटिटी ली थी, ठीक है। और ओके नहीं नहीं हाँ यहाँ पे मैंने कुछ क्वांटिटी ली थी यहाँ पे ग्यारह बज के कुछ ग्यारह बीस या पच्चीस पे मैंने कुछ क्वांटिटी ली थी, मुझे टाइम याद नहीं एग्जैक्ट। तो यहाँ पे मैंने कुछ सिक्सटी पे क्वांटिटी ली थी, फिर मार्केट थोड़ा डाउन आया, तो मुझे कहीं ना कहीं पता था कि ये वाले एरिया से या तो हमारी ये वाली स्ट्राइक प्राइस बहुत अच्छे तरीके से मूव करने वाली है या ये वाले एरिया से, ठीक है। बट हमारा ऐसे ये वाला था, ठीक है, फोर्टी थ्री पे मैं यहाँ से निकल जाता, तो सिक्सटी पे मैंने बाई की थी, थोड़ी और क्वांटिटी मैंने यहाँ पे ऐड कर दी फिफ्टी सिक्स पे, जब यहाँ पे ग्रीन ग्रीन डोजी बनाई और मार्केट ऊपर की तरफ निकल रहा था, तो फिर क्विकली मुझे स्पाइक यहाँ पे देखने को मिला। ये स्पाइक कितने पॉइंट का है, ये देखो, ये दस मिनट के अंदर स्ट्राइक प्राइस कहाँ पे चलेगी, फिफ्टी फाइव वाली स्ट्राइक प्राइस चाहते हुए आपको दिखी एक सौ दस पे, ठीक है। अभी मैं आपको कैंडल दिखा देता हूँ, ये इस कैंडल का मूव कितना था, अगर आप लोग ये कैंडल का मूव देखोगे ना तो आपको ये कैंडल का मूव दिखेगा, ये देखो एक सौ बीस या एक सौ तीस पॉइंट का हम लोग यहाँ पे मूव देख सकते हैं और हमारी स्ट्राइक प्राइस का मूवमेंट आप देखो। यही होता है एक्सपायरी के दिन, इस एक्सपायरी के दिन इसलिए लोग ट्रेड करना पसंद करते हैं कि उनका कहीं ना कहीं यहाँ पे पैसा डबल तिबल इजीली हो जाता है और लॉस तो भाई साहब अनगिनत बार होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरी एनालिसिस क्या थी और मेरा क्या व्यू था आज के मार्केट को लेके। आज मैं ट्रेड इसलिए कर रहा था क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे पास प्रॉफिट का पैसा था, मुझे उसको रिस्क पे लगा के कुछ रिटर्न निकालना था, ऑलराइट, मतलब इसको जुआ नहीं बोलते हैं। आप लोग बोलोगे कि तीन परसेंट आप सोच के आए थे, मतलब तीन गुना आप सोच के आए थे तो आपने इस तरह से कैसे, मतलब ट्रेडिंग नहीं ऐसी नहीं होती है। मैं इन साइकोलॉजी को सब कुछ समझता हूँ, लेकिन मेरा कुछ प्रॉफिट था, दस से पंद्रह दिन का डिसेंट प्रॉफिट था, मैंने उसको रिस्क पे लगा के या तो प्रॉफिट चला जाता या तो मुझे उस प्रॉफिट से अच्छा खासा और प्रॉफिट मिल जाता, समझ रहे हो बात को। तो उस, उन चीज़ों को फॉलो करके मैं यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके मेरी क्वांटिटी को मैनेज करके फिर मैं यहाँ पे ट्रेड लेता हूँ, ठीक है। और मैं काफ़ी टाइम से यहाँ पे वेट कर रहा था। देखो मैं कम से कम यहाँ पे मैंने सब कुछ देखा मार्केट में, न्यूज़ वाला सब कुछ देखा, फिर मेरा जब मूड बना कि हाँ अब मुझे ट्रेड करनी चाहिए तो मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया। मैं चाहता तो यहाँ पे ट्रेड ले सकता था, ये ब्रेकआउट हो यहाँ पे ट्रेड ले, ले, ले सकता था, मैंने ट्रेड नहीं ली क्योंकि कॉन्फिडेंस जब तक नहीं आता है, जब तक हमारी स्ट्रैटेजी हमें नहीं बोलती कि आपको ट्रेड लेना चाहिए, तब तक मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लेता हूँ। आप लोग मेरी साइकोलॉजी इतने टाइम पे से वीडियो देख रहे हो तो आप लोग समझ ही चुके होंगे। मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दे दिया सीपीआई लेवल का, यहाँ पे भी मैं आपको सीपीआई लेवल का एग्जांपल ले दिया हूँ। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ मार्केट देखो जब से मार्केट फॉल कर रहा है, आप पुरानी वीडियो में देख सकते हो जब मैंने पचास हज़ार कुछ प्रॉफिट हुआ था उस दिन तो मैंने वीडियो डाली थी। मार्केट कंटिन्यू यहाँ पे फॉल कर रहा है, ठीक है, फॉल कर रहा है, देन मार्केट साइडवेज हो गया, ठीक है। साइडवेज यहाँ पे मार्केट क्यों हुआ सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। एक घंटे का अगर मैं चार्ट में जाऊँगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, अगर मार्केट ये वाले लेवल को ब्रेक करके डाउन की तरफ आता है तो कहीं ना कहीं मार्केट हमें देखने को मिलेगा तिरालीस हज़ार तीन सौ या चार सौ पे हमें मार्केट देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर मार्केट ने ये वाला लेवल ब्रेक किया तो मार्केट का जो प्रीवियसली जो हाई था ना, ये तो मार्केट ने अभी हाई ब्रेक किया है और न्यू हाई क्रिएट किया है, बट मार्केट का जो प्रीवियसली हाई था इस हाई को मार्केट डाउन की तरफ ब्रेक डाउन कर चुका होगा, तो मार्केट एक तरह से बेरिश ट्रेंड में आ सकता है मे बी, ठीक है। तो इसलिए मार्केट यहाँ पे काफ़ी टाइम से सस्टेन कर रहा है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बायर्स यहाँ पे आ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि ये वाला लेवल ब्रेक ना हो, मार्केट डाउन की तरफ ना जाए, तो इसलिए यहाँ पे से मार्केट को ऊपर की तरफ ले जाया जा रहा है। सेलर्स कोशिश कर रहे हैं कि ये वाले लेवल को ब्रेक किया जाए, तो इसलिए मार्केट आज यहाँ पर वापस आपको यहाँ पे देखने को मिला और यहाँ पे एक रेड कैंडल देखने को मिली, ठीक है। तो ये मार्केट में एनालिसिस चल रही है। अगर मार्केट ये वाले लेवल को ब्रेक करता है तो मार्केट को यहाँ पे आने से कोई नहीं रोक सकता। फर्स्ट टारगेट हमारा ये होगा और सेकंड टारगेट हमारा ये होगा, ठीक है। अगर ये वाले मार्केट, अगर ये वाले लेवल को मार्केट ब्रेक करता है तो फिर वो अलग लेवल निक-, निकलते चले जाएंगे डाउन के साइड में, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे बाउंस बैक की बात करें तो अगर बाउंस बैक यहाँ से मार्केट करता है तो ये वाले लेवल को मार्केट को ब्रेक करना पड़ेगा एक स्ट्रॉन्ग यहाँ से बुलिश मूवमेंट लाने के लिए, जो कि हमारा लेवल होगा पैंतालीस हज़ार सत्तर का या सौ का लेवल आप लोग मान सकते हो, ठीक है। इसके बावजूद आप फुल बुलिश मत होना जब तक ये वाला लेवल ब्रेक नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ट्रेप भी कर सकता है, आपको यहाँ पे बाइंग का मूवमेंट दिखा के मार्केट डाउन की तरफ भी आ सकता है। एक अच्छा प्राइस मार्केट बना रहा है, तो मेरा यही मानना था कि मार्केट देखो इतना जल्दी तो मतलब कि ऊपर की तरफ निकलेगा नहीं, ठीक है। अगर मार्केट को ऊपर की तरफ निकलना होता तो मार्केट को काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे निकल जाना था, ये देखो। लेकिन मार्केट को अगर यहाँ पे डाउन जाना है तो एक पैटर्न बनाते जा रहा है। मार्केट अगर थोड़ा बाउंस बैक कर रहा है, थोड़ा डाउन आ रहा है, फिर बाउंस बैक कर रहा है, डाउन आया, इतना प्यारा बाउंस बैक देखने को मिला, यहाँ पे डाउन आया, ठीक है, हल्का सा बाउंस बैक देखने को मिला, लेकिन हमारे पास ये स्ट्रॉन्ग लेवल था तो मैंने ऐसे सेलिंग की ट्रेड बना ली, ठीक है। एक रेजिस्टेंस लेवल को सेलिंग की ट्रेड बना ली और मार्केट का ओवरऑल व्यू देख के मैंने यहाँ पे ट्रेड आइडेंटिफाई की है, ऑलराइट। और अगर मैं Fibonacci टूल की बात करूँ तो देखो यहाँ पे Fibonacci टूल बिल्कुल ईजी तरीके से आप लोग ड्रॉ कर सकते हो। इसका हाई लिया और ये लो लिया, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक लेवल देखने को मिलेगा जो कि जीरो पॉइंट फाइव वाला लेवल है। Fibonacci टूल भी मैंने ड्रॉ कर दी। देखो मैं Fibonacci टूल और, अ, मतलब कि लॉन्ग टाइम में मार्केट को देखना नहीं भूलता हूँ, Fibonacci टूल लगाना नहीं भूलता हूँ, cprstrategy का कंफर्मेशन लेके चलता हूँ, प्राइस एक्शन इन्वॉल्व करता हूँ, एसएल हंटिंग देखता हूँ कि कहाँ पे कौन से बायर्स का कहाँ पे एसएल है और कौन से सेलर्स का कहाँ पे एसएल है, न्यू बायर्स कहाँ पे इंटर हो सकते हैं, न्यू सेलर्स कहाँ पे इंटर हो सकते हैं, तभी मैं एक ट्रेड को बाय करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा मार्केट, देखो मार्केट कहाँ पे रुका हुआ है। मार्केट दो तारीख से, दो अगस्त से लेके आज दस अगस्त थी, मतलब दस दिन ओवरऑल दस दिन से मार्केट इसी रेंज में है। तो हमें कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं कि हमें Fibonacci टूल कहाँ ड्रॉ करना है। ये हाई पकड़ा, ये लो पकड़ा, मार्क कर दो। जीरो पॉइंट फाइव वाले लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया, फिर इसको ऊपर की तरफ आया, फिर यहाँ पे अगर जिस जैसे ही मार्केट इस जीरो पॉइंट फाइव वाले लेवल को यहाँ पे ब्रेक किया है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही मार्केट ने जीरो पॉइंट फाइव लेवल को ब्रेक किया, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मार्केट इसको रेजिस्टेंस लेने आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। तो मार्केट यहाँ पे डाउन की तरफ जाएगा। जीरो पॉइंट फाइव लेवल क्या है, Fibonacci टूल को किस तरह से यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, इसके ऊपर इसके बाद कल वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी, प्रॉमिस करता हूँ Fibonacci टूल के ऊपर आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी, जो कि कल या परसों आएगी, ठीक है। तो इस वीडियो को प्लीज़ आप सपोर्ट करना और जेन्युइनली मैं आपको नॉलेज शेयर करता हूँ जो कि मैं जानता हूँ। आने वाले टाइम में काफ़ी चीज़ें मैं आपको शेयर करने वाला हूँ, काफ़ी सारी काफ़ी सारी स्ट्रैटेजी, ऑप्शन सेलिंग की स्ट्रैटेजी, स्कैल्पिंग की स्ट्रैटेजी, स्टॉक को आप किस तरह से आइडेंटिफाई करके अच्छी खासी लॉन्ग टाइम के लिए होल्डिंग कर सकते हो, इसकी भी मेरे पास मतलब कि काफ़ी सारे एनालिसिस है, बैक टेस्टिंग किए हुए, काफ़ी साल के बेस बैक टेस्टिंग किए हुए हमारे पे स्टॉक्स हैं, और बैंक निफ्टी को किस तरह से एनालिसिस किया जाता है बारीकी से, आपकी साइकोलॉजी क्या रहेगी, रिस्क मैनेजमेंट क्या रहेगा, इस ऐसी वीडियो नॉलेजेबल वीडियो आपको अभी देखने को मिलेगी हमारे यूट्यूब चैनल पे, सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ मैं जो आपको चीज़ें सिखा रहा हूँ तो आपको पसंद आ रही है। और आप प्यारा सा कमेंट कर सकते हो या जो भी आपका डाउट है वो आप कमेंट करके बता सकते हो, ताकि मैं आपको रिप्लाई करके और आपके डाउट्स को क्लियर करूँगा। Thank you so much इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।